नमस्कार दोस्तों, Hindi chess base India channel पर मैं niklesh jain आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों आज मैं आपके लिए एक ऐसा मुकाबला लेकर के आया हूं जो आपके लिए काफ़ी एक प्रकार से इतिहास में भी लेकर के जाएगा आपको, और वो भारतीय इतिहास से भी जुड़ा हुआ है। मुकाबला है बॉबी फिशर का। काफ़ी दिनों से लोग लिख रहे थे कि बॉबी फिशर का कोई गेम दिखाइए, और मैं सोच रहा था कि बॉबी फिशर के भारतीय खिलाड़ियों के साथ क्या कुछ मुकाबले हुए हैं। तो जब बॉबी फिशर उस समय अपने शबाब में थे पूरी तरीके से, तो भारत में एक खिलाड़ी था जो कि भारत का पहला इंटरनेशनल मास्टर बना। उन्नीस सौ साठ से लेकर के उन्नीस सौ इक्यासी तक नौ बार नेशनल चैंपियन बने। भारत के सबसे पहले इंटरनेशनल मास्टर मैनुअल अरुण ने भी मुकाबला खेला था बॉबी फिशर के साथ। ये मुकाबला खेला गया था उन्नीस सौ बासठ को स्टॉकहोम इंटरजोनल टूर्नामेंट में, और ये ये वो दौर था जब बॉबी फिशर जो है वो छाना अभी शुरू हो रहे थे पूरे दुनिया में, और इस समय उनकी तैयारी, इसके दस साल बाद वो विश्व चैंपियन बने थे। तो ये ये वो दौर था जब वो उठना शुरू हो रहे थे, और उस समय ताल का जो वर्चस्व था पूरी दुनिया में, उनका जादू जो है बहुत ज़्यादा चल रहा था। मैनुअल अरुण, इससे पहले कि मैं गेम दिखाऊं आपको बता दूं कि मैनुअल अरुण बहुत अच्छे इंसान है पर्सनली, और कई बार मैं उनसे मिला, और जो रिसेंट में उनसे मिला था पिछले साल, उनसे मेरी मुलाकात हुई थी चेन्नई में, जब A I C F women grand master tournament चल रहा था, तो मेरी वाइफ वहाँ पर खेल रही थी, तो ये फोटो भी इनफैक्ट उन्हीं ने लिया है। तो उनसे मिला और काफ़ी सारी शतरंज के ऊपर बात हुई। काफ़ी आज भी एक्साइटेड रहते हैं शतरंज को लेकर के, अब काफ़ी एज हो चुकी है उनकी। खैर, तो आ, उनका ये जो मुकाबला उन्होंने बॉबी फिशर से खेला, ये अपने आप में बेहद खास इसीलिए भी था कि बॉबी फिशर ने इस गेम में सिर्फ एक चाल से आ, दिखाया कि वाकई जो बॉबी फिशर का स्तर था वो उनके समकालीन जो प्लेयर थे, अलग अलग देशों के चैंपियन थे, उनसे कितना ऊपर जा चुका था। ठीक है, वाइट पीसेस से खेल रहे थे मैनुअल अरुण, ब्लैक पीसेस से खेल रहे थे Bobby Fischer. D four, knight F six, C four, G six, knight C three, bishop G seven, E four. तो आप देख सकते हो यहाँ पर कि uh, यहाँ पर किंग्स इंडियन अटैक जो है वो पूरी तरह से ब्लैक ने खेल दिया है। अब यहाँ पर व्हाइट को चूज करना होता है, खैर डी सिक्स, और यहाँ पर मैनुअल अरुण ने जो चॉइस किया वो था एफ थ्री। एफ थ्री एक प्रकार से जब भी आप किंग्स इंडियन अटैक के खिलाफ खेलते हैं तो एफ थ्री आपको बहुत सारी चीज़ों से बचा लेता है, और एक प्रकार से ये भी हो जाता है कि आप अभी फिलहाल अटैक नहीं करने वाले हो, आप नॉर्मली अपना डेवलपमेंट करने वाले हो। तो नाइट जी फोर, और ये जो जी फोर का स्क्वायर कंट्रोल में आने से डेफिनेटली आप देख सकते हो कि लाइट कलर पर थोड़ी सी वीकनेस यहाँ पर बढ़ी है, लेकिन जब तक ये बिशप है तो आपको ऐसा कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। ये जरूर है कि आपका जो नाइट है वो एफ थ्री स्क्वायर से नहीं आएगा, तो ये खामियाजा आपको भुगतना पड़ेगा अगर आपको आ, कुछ यहाँ पर लेना है उसके बदले में। तो आप अटैक अपोनेंट का ना आए फ्यूचर में, उसके लिए आप एफ थ्री खेलते हैं, सेंटर स्ट्रॉन्ग रहता है, और जी फोर और ई फोर के दो इंपॉर्टेंट स्क्वायर जो है उस पर काफ़ी अच्छी स्ट्रेंथ रहती है। ओके, तो ये चुनाव है एक तरीके का खेलने का जो यहाँ पर मैनुअल आरोन ने किया। मैनुअल आरोन वाइट थे, Bobby Fischer black. Okay, castle, bishop E three, knight B D seven, तो यहाँ पर मैनुअल आरोन ने खेला क्वीन डी टू और यहाँ पर फिशर स्ट्राइक करते हैं सेंटर पर इमीडिएटली सी फाइव। अच्छा, या आप अगर आप इसको देखो तो आप इसको देखो, चाहे आप आप थोड़ा इसके नज़रिए से देखो तो ये थोड़ा सा जो है यहाँ पर आपको गेम जो है एक्सेलरेटेड ड्रैगन के आसपास मिलता जुलता नजर आने लगेगा। अब वो भी मारुक्जी बाइंड सिस्टम पर, क्योंकि अब सी फाइव भी आ चुका है, ई फोर ऑलरेडी है यहाँ पर। तो अब अगर यहाँ पर ये एक्सचेंजेस होते हैं और खासतौर पर डी फोर अलाउ होता है तो ये जो बिशप है इसका इंपॉर्टेंस बहुत बढ़ जाएगा फ्यूचर में, ठीक है। ऐसे में ये देखना होगा कि बॉबी फिशर जो है सिसिलियन जैसे अगर इसमें कन्वर्ट हो गया है तो किस तरीके से क्वीन साइड से डेफिनेटली कुछ करने की कोशिश करेंगे यहाँ पर। नाइट जी टू, तो अपने पीसेस निकाल रहे थे, ए सिक्स, तो नाइट जी थ्री खेला यहाँ पर मैनुअल आरोन ने, तो C into D four, bishop into D four, knight E five. यहाँ पर चुपचाप बिशप ई टू खेला और अभी तक मैनुअल आरोन ने ना तो कोई गलती की और पूरा गेम जो है उनका एकदम अच्छा चल रहा था। यहाँ पर बॉबी फिशर खेलते हैं bishop E six, Manuel Aron बिल्कुल सही चाल खेलते हैं नाइट डी फाइव। अब इसके बाद आप पॉज करिए और आप सोचिए कि आप ब्लैक से क्या खेलेंगे। और यहाँ पर सिर्फ एक ऐसी चाल आई जो बॉबी फिशर का प्लान था जिसमें मैनुअल आरोन जो है फंस गए और उन्होंने उसको एक्सेप्ट कर लिया। यहाँ पर बॉबी फिशर ने खेला मूव बी फाइव। ये बी फाइव मूव इंपॉर्टेंट इसीलिए है कि अगर व्हाइट इसको ना मारे, जो यहाँ पे सही तरीका था खेलने का वो कुछ ऐसा हो सकता था कि आप बी थ्री खेलते, अपोनेंट मारता भी तो आप जरूर इस पॉन से मारते, जल्दी अब आप कैसल करने वाले हो, आपके एक्टिव रुक पीछे होंगे और बहुत संभावना है कि ये सी फाइव पर जो है एक्सचेंज हो जाएगा ये पॉन। और यहाँ पर व्हाइट के पास कोई एक्स्ट्रा वीकनेस नहीं होगी, ये रुक भी आपको थोड़ा सा ध्यान रखना होगा जरूर इस बिशप का, बट अभी फिलहाल ये डायगोनल बहुत बिजी है जब तक ये बिशप आपके पास है, दो नाइट है, तो कोई ऐसा इमीडिएट इशू नहीं आने वाला है। ये पोजीशन ठीक होती है व्हाइट के लिए खेलने के लिए, लेकिन यहाँ पर बॉबी फिशर का एक छोटा सा आप कह सकते हो कि पोजिशनल ट्रैप था। पोजिशनल ट्रैप ये था कि सी इंटू बी फाइव जो है वो मार दे यहाँ पर व्हाइट, और वही किया मैनुअल आरोन ने। और इसके बाद क्या होता है देखिए, A into B five, bishop B five, यहाँ पर एक पॉन दिया, लेकिन यहाँ पर knight into D five, E into D five और बिशप डी फाइव के साथ सेंटर से एक पॉन ले लिया। अब देखने में ऐसा लगता है कि मैनुअल आरोन के पास यहाँ पर दो दो पास पॉन है, लेकिन यहाँ पर जो फ्यूचर में आप अभी देखेंगे कि यहाँ पर जो प्रेशर बनेगा, यहाँ पर ये जो बिशप्स हैं इनका जो प्रेशर बनेगा, पोजीशन जो है ऑलरेडी वाइट की खराब हो चुकी है, टेक्निकली खराब हो चुकी है। ऐसे देखने में नहीं लगेगा कि कुछ बहुत कुछ हुआ है, लेकिन देखिए अभी गेम आगे कैसे होता है। मैनुअल आरोन ने खेला ए फोर, जैसा कि उनको लगा होगा कि इसमें थोड़ा फायदा होना चाहिए अगर उनको साइड की पान मिल रही है तो। ई सिक्स खेला, इंपॉर्टेंट है इसीलिए क्योंकि सून जो है ये बिशप यहाँ से जब ट्रांसफर होगा तो डी फाइव जो है सेंटर से स्ट्राइक लेने के लिए यहाँ पर तैयार हैं बॉबी फिशर। ओके, Castle. So now queen H four. अब क्वीन एच फोर के साथ थ्रेट क्या आ रही है, knight into F three. Okay, knight into F three, और ये जो है आपके पास डबल अटैक में ये आपका पीस चला जाएगा। तो यहाँ पर उन्होंने खेला मैनुअल आरोन नाइट ई टू, तो बॉबी फिशर खेलते हैं रुक एफ सी एट। तो वो जो क्वीन साइड में वो जो पॉन एक्सचेंज किया उसके बाद आप देखोगे कि ब्लैक के पास काफी एक्टिविटी बोर्ड पर आ चुकी है। भले यहाँ पर दो दो पॉन आपको दिख रहे होंगे, लेकिन यहाँ पर जो एक्टिविटी के मामले में जो है ब्लैक भारी पड़ता नजर आ रहा है। ओके, यहाँ पर उन्होंने खेला bishop E three Manuel Aaron ने, तो बॉबी फिशर खेलते हैं नाइट सी फोर। अब यहाँ पे तय है कि आपको एक बिशप तो है जो अपना देना ही पड़ेगा, तो bishop into C four, queen into C four, rook F C one. So now queen A six, यहाँ पर खेला rook into C eight, rook into C eight, और खेलते हैं knight C three Manuel Aaron, तो खेला बिशप सी फोर। और अब आप कंपेयर कर लीजिए, अगर आप असेसमेंट करेंगे दोनों पोजीशन का तो आप क्लियरली देखेंगे कि जो व्हाइट ब्लैक के पीसेस हैं वो सारे के सारे एक्टिव मोड पर हैं और अग्रेसिव खेलने की कोशिश कर रहे हैं, जबकि ब्लैक का के जो पीसेस हैं वो सिर्फ अभी डिफेंसिव रोल ही प्ले कर रहे हैं अधिकतर, ठीक है, और उतने वेल प्लेस्ड नजर नहीं आ रहे, अग्रेसिव नजर नहीं आ रहे। और यही अंतर है जो थोड़ा सा वो गेम में बी फाइव के बाद से लगातार बॉबी फिशर की तरफ से नजर आ रहा था। यहाँ पर खेला उन्होंने F four, so now D five, B D four. So ये एक्सचेंज करने की कोशिश की ताकि इस बिशप का पावर जो है वो रिड्यूस हो, bishop into D four, queen into D four, और ऐसा लगा कि पोजीशन शायद थोड़ी सी संभल रही है। क्वीन बी सेवन, तो अभी बी टू को बचाते हुए queen F two, and now यहाँ पर आ, इसको भी देखिए यहाँ पर भी कि बॉबी फिशर कितने अच्छे से जानते हैं, इसको कहते हैं स्क्वायर वेकेशन, आप समझ सकते हो। ये जो स्क्वायर है ना, यहाँ पर बिशप की जरूरत नहीं है, यहाँ पर रुक की जरूरत है। तो बॉबी फिशर तुरंत वहां से बिशप जो है ए सिक्स लेकर के जाते हैं ताकि रुक जो है वो सी फोर पर आ सके। ये भी एक क्वालिटी होती है सीखने वाली। So now rook D one, तो फाइनली ऐसा लगता है कि व्हाइट ने जो है सब कुछ एक्टिवेट कर लिया है, कम से कम रुक भी गेम में आया लग रहा है, नाइट है। लेकिन यहाँ पे आप देखोगे तो जो व्हाइट का मेन स्ट्रेंथ है, जो उसने दो पान पासर बनाए मतलब अपने कॉर्नर से, उन पे कोई प्रोग्रेस नहीं हो रही है। तो जो आपका प्लस पॉइंट है वो जाम हो गया है, जो ब्लैक का प्लस पॉइंट है उसके पीसेस जो है उसको अच्छे एक्टिविटी मिल रही है और सेंटर से भी जो है प्रोग्रेस होने की संभावना यहाँ पर नजर आती है। ओके, सो यहाँ पर अगली चाल खेली रुक सी फोर, तो अभी ए फोर पे भी प्रेशर है, एफ फोर पे भी प्रेशर है। ये लास्ट मूव था, यहाँ पर जो ब्लंडर हुआ उसके जैसे गेम इमीडिएटली खत्म हो गया मैनुअल आरोन का। यहाँ पर शायद एक्स थ्री करके खेलना चाहिए था जो ज़्यादा बेटर होता, डेफिनेटली वो एफ फोर पर प्रेशर डालते इसके साथ, बट यहाँ पर समथिंग लाइक जी थ्री तो थोड़ा गड़बड़ हो जाता। जी थ्री अगर खेलते तो शायद जी थ्री खेलने से अच्छा ये है कि एफ फाइव सेक्रीफाइस भी इवन वो पॉन को दे सकते हैं इस पोजीशन में, तो ये भी चल जाता। या एक तरीका हो सकता था रुक डी फोर करके खेलना, but rook D four, rook D four और क्वीन यहाँ पर इसको देने का कोई मतलब है नहीं ज़्यादा, तो एफ फाइव सेक्रीफाइस देना ही ठीक होता, ये पोजीशन फिर भी ठीक ठाक चलती। बट मैनुअल आरोन जो है वो मिस कर गए, उन्होंने रुक डी टू खेल दिया यहाँ पर चुपचाप, ताकि उनको लगा कि बी टू को सेकंड रैंक को प्रोटेक्ट करके वो जी थ्री से सपोर्ट दे देंगे। बट ये जो है एक बड़ी गलती साबित हुई उनकी। और क्या आप गेम को फिनिश कर सकते हैं? अभी पॉज करिए और सोचिए। यहाँ पर उम्मीद है कि आपको नजर आ गया होगा, अपने बैक रैंक को मिस कर गए यहाँ पर मैनुअल आरोन, और बॉबी फिशर ने खेला rook into C three, rook sacrifice कर दिया और यहाँ पर एक्चुअली रिजाइन कर दिया उन्होंने मैनुअल आरोन ने, क्योंकि अगर बी सी थ्री मारते तो क्वीन बी वन चेक है, आप ज़्यादा कुछ कर नहीं सकते, ज़्यादा ज़्यादा रुक बीच में लाएंगे तो हम कैप्चर कर देंगे, ज़्यादा ज़्यादा आप एक और डिले करने के लिए ये लाएंगे एंड then जो है चेकमेट हो जाएगी। तो ये एक ऐसा मैच जो कि इतिहास के दृष्टिकोण से मायने रखता है। मुझे लगता है कि बॉबी फिशर के साथ किसी उस समय के नेशनल चैंपियन जो भारत के थे उन्होंने मुकाबला खेला, तो कम से कम आपको ये तो समझ में आएगा कि भारत के जो नेशनल चैंपियन थे, नौ बार के नेशनल चैंपियन थे, लेकिन उस समय भी बॉबी फिशर का जो लेवल चल रहा था वो काफ़ी ऊपर चल रहा था और इसीलिए उनको पकड़ पाना काफ़ी मुश्किल हुआ उस दौर में दुनिया के किसी भी खिलाड़ी के लिए। तो उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ अगर आप हिंदी भाषा में शतरंज को आगे ले जाने के लिए सहयोग देना चाहते हैं तो नीचे दिए गए लिंक के माध्यम से आप हमें सहयोग भी दे सकते हैं। हमारे सब्सक्राइबर बीस हज़ार हो गए हैं, बीस हज़ार परिवार का सदस्यों का परिवार हो गया हमारा, उसके लिए भी आपको बहुत बहुत धन्यवाद और बधाई। देखते रहिए chess base India. Chess base India के लिए मैं niklesh jain, जय हिंद।
तो उम्मीद है आपको हमारे वीडियो पसंद आए होंगे। अपने सुझाव हमें जरूर दें और याद रखें, शतरंज की हर छोटी बड़ी खबर के लिए जुड़े रहें चेसबेस इंडिया चैनल से। जी हाँ, चाहे वो खिलाड़ियों के इंटरव्यू या फिर वो खेल का विश्लेषण, चेसबेस इंडिया हमेशा आपके लिए खबरें लाएगा सबसे तेज, सबसे जल्दी। सब्सक्राइब करें Hindi chess base India channel को। अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकॉन दबाना ना भूलें दोस्तों, क्योंकि इसी से मिलेंगे आपको सारे नोटिफिकेशन। फेसबुक पर देख रहे हैं तो जरूर लाइक और शेयर करना ना भूलें।